हेलो फ्रेंड्स तो आज से हम करेंगे CorelDRAW in a graphic design software. जैसे कि आप देख रहे हैं, ये अभी CorelDRAW हमने ओपन किया है, न्यू डॉक्यूमेंट, और जैसे ओपन रिसेंट फाइल जो हमने काम किया, ओपन अदर जो नीचे आप देख रहे हैं इसमें और भी फाइल ओपन कर सकते हैं। अभी क्लिक करना है न्यू डॉक्यूमेंट पे, जहाँ पर ये डायलॉग बॉक्स आएगा और इसमें कोई नाम जो देना है डॉक्यूमेंट का वो दे सकते हैं। प्रीसेट डेस्टिनेशन में इसमें कलर मोड होते हैं, जैसे कि आर जी बी और सी एम वाई के। अभी इसमें डिफ़ॉल्ट आर जी बी चूज़ कर लेते हैं, जो कि प्राइमरी कलर मोड भी सेम वही हो गया। साइजेस में आके देखें तो डिफरेंट डिफरेंट साइजेस हमें देखने को मिलते हैं और अपने काम के अकॉर्डिंग हम कोई भी साइज़ में देख सकते हैं, जैसे ए थ्री, ए फोर और भी ऐसे बहुत साइज़ होते हैं, लेकिन हम इसमें से अभी के लिए लेटर चूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर इसमें देख सकते हो कि विथ दिया गया है, इसमें ऊपर इंक्रीज़ भी कर सकते हैं, डिक्रीज़ भी कर सकते हैं और इसके साथ साथ हम इंचेस की जगह एम एम ये सारी चीज़ें यूनिट हम चेंज कर पाएंगे और वही साइज़ हमें दिखाई देगा। अगर इंचेस में करें, फीट में करें तो वो जितना भी हमने अमाउंट दिया गया, वैल्यू दी है विथ में, वो दिखाई देगी ऐसे करके। और यहाँ से इंचेस कर दिया तो देखो वो चेंज हो गया। पोर्ट्रेट ये लैंडस्केप है और ये हाइट और ये नंबर ऑफ़ पेजेस अपने काम के अकॉर्डिंग इसको बढ़ा भी सकते हैं। नीचे R G B C M Y के जैसे ऊपर हुआ था। ये रेजोल्यूशन इसमें 300 से 200 के बीच में हमें रखना होता है ताकि ज़्यादा इसमें क्लियरिटी आए। उसी के जस्ट नीचे है इन्हेंस मोड, यहाँ पर क्लिक रखते हैं इन्हेंस मोड को और ओके कर देंगे। आगे बढ़ते हैं, ये जो इंटरफेस है आप देख रहे हो, इसमें लेफ़्ट साइड में आपको दिखेंगे टूल बार है। उससे पहले हम देखते हैं यहाँ पर ये जो इसको जूम कर रहे हैं माउस के स्क्रॉल व्हील से और शिफ्ट के साथ F4 दबाते हैं तो ये सब जूम आउट जूम इन हो जाता है। और अभी जैसे आपने देखा था फुल स्क्रीन, वो F9 दबा के था। और यहाँ से ये पूरी शीट है, इसी पे हम काम करते हैं। लेफ़्ट साइड में ये सारे टूल बार हैं, इन्हीं पे क्लिक करके <clears throat> हमें काम करना होता है। ऊपर ये स्टैंडर्ड बार है, ये सारे शॉर्टकट्स हैं जो कि अंदर मेनू बार के अंदर कुछ चीज़ें मिलती हैं। अभी ये ओपन का और ये सेव का बटन है। अब फाइल में जाके देखें तो ये ओपन और न्यू डॉक्यूमेंट सेव वाले सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। ये सभी ऑप्शन अपने शॉर्टकट क्रिएट किए गए हैं, सॉफ्टवेयर के अंदर भारी मिल जाते हैं। व्यू में जाके देखें, लेआउट में, ऑब्जेक्ट में, ये सारे ये सारे मेनू बार कहलाते हैं और इसके नीचे देखो ये सारी प्रॉपर्टी है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ तक ये पूरी प्रॉपर्टी है। और इसमें जो पहला ऑप्शन है वो जो लेटर लिखा हुआ है उसी के अंदर जाएँ तो ये साइजेस मिल जाते हैं और ये शीट का साइज़ चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ पे क्लिक कर दे किसी पे तो ये शीट का साइज़ चेंज हो जाएगा। इसके नीचे जाके देखें, अभी जैसे लेटर है तो अभी लेटर पे क्लिक किया हुआ है हमने। अब ऊपर जाके देखें जो हमने शुरू में चेंजेस किए थे इसके साइज़, ऊपर वाला विड्थ के लिए है और नीचे वाला इसकी हाइट के लिए। ऐसे इसको बढ़ा भी सकते हैं। अगर यहाँ पर कुछ लिख दिया है हमने तो देखो वो साइज़ यहाँ पर आ गया। अगर इस इसी के आगे हमने जैसे लैंडस्केप है और ये पोर्ट्रेट है और ये साइज़ चेंज हो जाएंगे। उसके आगे अगर हमने लिख दिया मल्टीप्लाई टू तो ये टू से मल्टीप्लाई होके उसका जो साइज़ था दुगना हो गया और यहाँ से डिवाइड बाय टू कर दिया तो ये साइज़ दो से डिवाइड होके अलग हो गया। नीचे जो पेज के साइज़ पेज है यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरह से अलग अलग पेज क्रिएट हो जाएंगे। यहाँ पर अभी पेज एक ही दिखाई देगा, लेकिन ऊपर से जो ऑल पेज है यहाँ पर क्लिक करके जब क्रिएट करते हैं तो सब पेजों के साइज़ जो सेम रहेगा। यहाँ से ये लैंडस्केप कर दिया। अब देखो ये पेज नंबर टू पे आए, यहाँ पर भी सेम वही है लैंडस्केप, और पेज नंबर वन पे भी लैंडस्केप है, तो सबका जो साइज़ है वो सेम इक्वल रखेगा। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर पोर्ट्रेट भी कर सकता हूँ और इसके आगे एक ऑप्शन है करेंट पेज। आप जैसे पेज नंबर टू पे आके लैंडस्केप कर दिया और बाकियों पे पोर्ट्रेट कर दें तो ये हम चेंज कर पाएंगे इंडिविजुअली पेज को। ये इंचेस, एम एम वगैरह ये सारी यूनिट्स हैं, हम बाद में भी इसमें चेंजेस कर पाएंगे। इसी के आगे नद सेटिंग, ये नद सेटिंग मैं बाद में बताता हूँ आपको। और उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हो ये डॉक्यूमेंट्स, ये डॉक्यूमेंट के नाम आ रहे हैं। जैसे इस पर क्लिक किया वेलकम स्क्रीन ये शुरू में आती है। अगर ये हमको नहीं देखनी तो ऊपर ये जो क्रॉस आ रहा है इस पर क्लिक कर देते हैं, ये हट जाती है और ये डॉक्यूमेंट का नाम आ रहा है। यहाँ से फाइल में जाएंगे तो न्यू कंट्रोल एन इसकी शॉर्टकट, और बाहर भी इसका शॉर्टकट दिया हुआ है कंट्रोल एन करके। और यहाँ ये जो प्लस वाला आइकन है इस पर क्लिक करके भी एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट किया जा सकता है। सेम सारी डिटेल फिल करनी होती है, उसके बाद ओके करना होता है। ओके करते ही ऊपर ये अलग से डॉक्यूमेंट का नाम शो होगा जो आपने दिया होगा। इसको क्लोज़ कर देते हैं यहाँ से क्रॉस करके।
राइट साइड में देख रहे हो कलर पैलेट है, जैसे R G B C M Y के अपने हिसाब से रख सकते हैं। शुरू में जो हमने दिया होगा वही कलर पैलेट आती है। और यहाँ से ये अलग मूव भी कर सकते हैं, इनको ऐसे करके ड्रैग करके या फिर एरो पे क्लिक करके भी देख सकते हैं इसकी डिटेल्स। ऊपर नीचे करके हम कलर और भी देख सकते हैं। इसको ऐसा स्ट्रेच भी कर सकते हैं, सारे कलर एक बार में दिखेंगे। ऐसे गलती से अगर ऊपर हो जाता है तो ऊपर भी ऐड हो जाता है। इसको फिर नीचे पे ऐसे मूव करके लाएंगे। अगर मान लो पूरा डिलीट करना है तो यहाँ से ही क्रॉस बटन है, इस पर क्लिक कर दो, ये हट जाता है पूरा। अब साइड में ये पैनल्स आ रहे हैं, इनको क्लोज भी कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। ये सारी चीज़ें हटानी हैं तो जैसे एक टूल बार है तो टूल बार के लिए कोई अलग से नहीं है हटाने के लिए कोई, जैसे हमने कलर पैलेट मूव किया था, लेकिन ऊपर राइट क्लिक करके हम देख सकते हैं जिस पे चेक लगा हुआ है वो सारी चीज़ शो हो रही है। अब एक एक करके उन पे से अगर चेक हटा भी दिया जाए तो वो चीज़ हाइड हो जाती है। अभी इसमें से तमाम चीज़ें हैं जो देख सकते हैं, इनको वन बाय वन करके अभी करते हैं। जैसे ये हाइड कर दिया टूल बॉक्स, अब वो नहीं शो हो रहा। इसी तरह से बाकी भी कर देते हैं। स्टेटस बार जो नीचे शो हो रहा था वो नहीं हो रहा अब। ये स्टैंडर्ड बार, प्रॉपर्टी बॉक्स और ये मेनू बार भी कम्प्लीटली अब ये सब कुछ हाइड कर दिया हमने। अब इनको वापस से लाने के लिए देखो अभी तो कोई चीज़ है नहीं, और यही बात सोच के हम प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस चीज़ के लिए भी जान लीजिए, सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर होम बटन पर, और यहाँ पर सेम वही चीज़ मिल जाएंगी जो आपने शुरू में देखी थी। तो इस बात को सोच के ज़्यादा प्रॉब्लम में नहीं होना है, ज़्यादा सोचना नहीं है। तो ये सारी चीज़ें ठीक भी हो जाती हैं। जैसे हम थीम देख रहे हैं वर्क स्पेस, बाकी सॉफ्टवेयर में भी वर्क स्पेस होता है और इसमें भी वर्क स्पेस है। यहाँ पर आप इसको बंद कर दो अभी, और जैसे कोई हमने एक डॉक्यूमेंट लिया उसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं ना, जैसे व्यू में आता है तो व्यू में नीचे आएंगे, जैसे स्टेटस बार दिया हुआ है, टूल बॉक्स दिया हुआ है, तो इनमें से किसी एक पर क्लिक कर दिया। अब जैसे नीचे स्टेटस बार आ गया था, उसी पे हमने राइट क्लिक करके मेनू बार को क्रिएट कर लिया। ऐसे ही वन बाय वन करके कर लेंगे। जब ऊपर ऑप्शन आ जाएगा तो वहाँ पर भी हम ऐसे राइट क्लिक करके भी उनको भी ओपन किया जा सकता है, तो सारी चीज़ें वापस आ जाती हैं।
अब ये कलर नहीं आ रहे हैं तो कलर के लिए विंडो में जाते हैं और यहाँ से डॉकर्स, डॉकर्स के नीचे एक कलर पैलेट मिल जाएगा, उसमें से जो हमें चाहिए आर जी बी या सी एम वाई के अपने काम के अकॉर्डिंग वो रख लेते हैं। तो आर जी बी और सी एम वाई के बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं। अभी बस इतना ही था कि इसका इंटरफेस में क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इनको ऊपर नीचे इस तरह से करके सारी चीज़ें देख सकते हैं।